Exercise 5.3 class 11 NCERT maths का अभी हम कंप्लीट सॉल्यूशन देखेंगे। आपका चैप्टर का नाम है complex numbers and quadratic equations. दोस्तों, इस चैनल पर आपको कंप्लीट class 11 NCERT maths का सॉल्यूशन बिल्कुल फ्री में मिल जाता है, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आपके मन में कोई question है, डाउट है तो उसको नीचे कमेंट करके आप हमें पूछ सकते हैं। देखो, हमें यहाँ पर क्या करना है, निम्नलिखित समीकरण को हल कीजिएगा। तो देखो, हम अपना इसको हल करते हैं। हल करने के लिए हम किसको काम में लेते हैं, यहाँ पर अपना क्वाड्रेटिक फॉर्मूले को काम में लेते हैं, यानी द्विघात सूत्र को काम में लेते हैं। आपकी दोस्तों यहाँ पर ये जो सभी समीकरण दे रखी है ये क्या है, द्विघातीय समीकरण है, यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन है। और क्वाड्रेटिक इक्वेशन का दोस्तों जनरल फॉर्म क्या होता है, A x square B x plus C equal to zero के फॉर्म का होता है। ठीक है, तो ये, और आपका क्वाड्रेटिक फॉर्मूला क्या होता है, द्विघात सूत्र ये होता है बराबर minus B plus minus under root of B square minus four A C by two A. ठीक है, तो यहाँ पे चलिए हम इसको है जो सॉल्व करना शुरू करते हैं। ये तो मैंने बेसिक जानकारी प्राप्त की। तो यहाँ पर हम सर्वप्रथम क्या निकालेंगे, इसका विविध कर निकालेंगे। तो यहाँ पे मैं ऐसा लिखूँगा, यानी डिस्क्रिमिनेट निकालेंगे। तो देखिए मैं है जो थोड़ा शब्द देख लेता हूँ ताकि हमें सही रहे। यहाँ लिखेंगे हम, यहाँ समीकरण का विविकत कर, ठीक है, ये क्या होता है दोस्तों आपका equal to B square minus four A C. तो यहाँ लिखेंगे हम जहाँ आपका b बराबर क्या आता है दोस्तों, अभी मैंने आपको लिख के बताया जनरल फॉर्म से कि A x square plus B x plus C equal to zero आपकी क्वाड्रेटिक इक्वेशन के जनरल फॉर्म होती है। जो एक्स, एक्स के साथ आता है वो आपका क्या बनता है, बी बनता है। तो यहाँ पे देखो एक्स की टर्म है ही नहीं, मतलब बी बराबर कितना है, ज़ीरो है। एक्स स्क्वायर के साथ जो आता है वो आपका ए बनता है। यहाँ पे कितना है, वन है। देखो जब भी आपको कोई बड़ी संख्या दिखाई नहीं दे, जैसे पाँच चार दस बीस या इस जगह, तो इसका मतलब यहाँ पे कितना है, वन है। और सी बराबर दोस्तों आपका कितना है, यहाँ पे देखो थ्री है। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये विविध कत बराबर आ गया आपका बी स्क्वायर यानी जीरो का square minus four multiply A की जगह वन, सी की जगह कितना थ्री, कितना माइनस बारह आ गया। ओके, जब विविध कतकर आता है तो हम क्या करते हैं, अपना द्विघात सूत्र लगाते हैं। तो यहाँ हम लिखते हैं इसीलिए द्विघात सूत्र से यहाँ पे समीकरण को हल करने का मतलब क्या है, आप जानते होंगे x का वैल्यू निकालना होता है। तो x का वैल्यू हमको कौन निकाल के देता है, द्विघात सूत्र देता है। X बराबर क्या होता है, minus b plus minus under root of b square minus four a c by two a. देखो b का वैल्यू यहाँ पे कितना है आपका, जीरो है, और ये माइनस है, माइनस जीरो जीरो होगा तो डायरेक्ट जीरो लिख देता हूँ, plus minus b square minus four a c का वैल्यू कितना है दोस्तों आपका, माइनस बारह निकल कर आया है। नीचे टू मल्टीप्लाई ए, ए का वैल्यू कितना है आपका यहाँ पर वन है। ठीक है, यहाँ तक समझ आ रहा है, सब कुछ आसान है। देखो अंडरूट में जब आपका माइनस का होता है तो वो क्या बन जाता है दोस्तों आपका आयोटा बन जाता है, और नीचे कितना है टू। अब देखो अंडरूट बारह को मैं क्या लिख सकता हूँ, पहले आप समझो बारह को हम क्या लिख सकते हैं, बारह को लिख सकते हैं चार गुणा तीन, अंडरूट बारह है तो इनका अलग अलग क्या कर सकते हैं, इसके जो फैक्टर उनका अलग अलग रूट कर सकते हैं। तो यहाँ पे अंडरूट फोर कितना होता है दोस्तों आपका टू होता है, अंडरूट थ्री थ्री रहेगा और साथ में आपका आयोटा नीचे कितना पड़ा है डिवाइड टू पड़ा, ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, क्या आ गया plus minus under root three iota, इसका है जो आपका answer निकल कर आता है। ओके, answer चेक करते हैं, बिल्कुल सही निकला है दोस्तों आपका answer. अब बात करते हैं किसकी, अपने question नंबर टू की। इसमें हमें क्या मिला है और क्या दिया गया है। ओके, तो यहाँ लिखूँगा मैं इसमें सर्वप्रथम यहाँ समीकरण का विविकत कर, विविकत कर, ओके, बराबर क्या आता है दोस्तों आपका, ये b square minus four a c आता है। उसके बाद हम लिखेंगे जहाँ बी बराबर क्या होता है दोस्तों, आप बोलिए, या पहले ए बराबर लिखता हूँ, देखो सीक्वेंस से लिखते हैं। ए बराबर क्या होता है, जो एक्स स्क्वायर के साथ आता है, कितना है यहाँ पर टू है। बी जो एक्स के साथ आता है कितना है वन, सी जो यहाँ पर आपका कांस्टेंट है कितना है वन। ओके, तो देखो वन का स्क्वायर माइनस फोर मल्टीप्लाई ए की जगह टू, सी की जगह कितना वन, वन का स्क्वायर वन होता है, ये कितना आ गया एट, वन माइनस एट कितना माइनस सेवन आ गया। तो अब हम लिखेंगे इसीलिए द्विघात सूत्र से, द्विघात सूत्र से आपका क्या होता है, x बराबर minus b plus minus under root b square minus four a c by two a. B का वैल्यू कितना है आपका वन है, तो ये minus one plus minus b square minus four a c का वैल्यू कितना है माइनस अंडर रूट सेवन है। नीचे ए का वैल्यू कितना है दोस्तों टू है, माइनस अंडर रूट में होता है तो माइनस आपका क्या बन जाता है दोस्तों आयोटा बन जाता है, अभी हमने बात की थी। नीचे टू मल्टीप्लाई टू कितना आ गया फोर, इसको है जो हम अलग अलग डिवाइड कर देते हैं, तो यहाँ पे ये है जो आपका दोस्तों इस समीकरण का हल आ जाता है। तो अंतः हल x बराबर minus one by four plus minus under root seven iota by four. Okay, last में हम अपना answer चेक करते हैं, बिल्कुल सही निकला है। और आप है जो इसको देखो यहाँ पे टू मल्टीप्लाई टू फोर करके, आ, या ऐसे समझ लो यहाँ पे इसको फोर को अलग अलग डिवाइड मत करो, ऐसे पूरे के डिवाइड में ही रहने दो। टू मल्टीप्लाई टू को ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे अलग अलग करके भी, आ, यानी फोर को इसके डिवाइड में और इसके डिवाइड में करके भी लिख सकते हैं, आपकी चॉइस है। ओके, तो ये हो गया दोस्तों आपका question नंबर टू का सॉल्यूशन। अब बात किसकी करते हैं, question नंबर थ्री की करते हैं। तो देखो question नंबर थ्री को देखते हैं। इसमें क्या दिया है आपको, x square plus three x plus nine. तो मैं यहाँ पे सर्वप्रथम क्या लिखूँगा कि यहाँ समीकरण का विविकत कर, यहाँ समीकरण का विविकत कर। कैसे आएगा दोस्तों? ये आएगा बराबर आपका B square minus four A C, ठीक है, जहां ए बराबर एक्स स्क्वायर के गुणा में दोस्तों जब बड़ी संख्या दिखाई नहीं दे रही इसका मतलब कितना है आपका वन है, और बी कहाँ से आता है एक्स के गुणा से, एक्स के गुणा में कितना है थ्री है, सी कहाँ से आता है यहाँ जो आपका कांस्टेंट है कितना नाइन, यहाँ बी की जगह कितना थ्री, तो थ्री का स्क्वायर, ए की जगह कितना वन, सी की जगह कितना नाइन, थ्री का स्क्वायर कितना होता है नाइन, ये नौ चौक कितना हो गया छत्तीस, कितना आ गया माइनस का सत्ताईस, ठीक है। तो अब हम लिखेंगे इसीलिए द्विघात सूत्र से x बराबर क्या होता है आपका minus b plus minus under root b square minus four A C by two A होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका b का वैल्यू रख दिया कितना है थ्री है, plus minus b square minus four A C का वैल्यू कितना निकला है माइनस सत्ताईस निकला है, ए का वैल्यू कितना है वन है। देखो माइनस का है तो मैंने आपको क्या बोला ये आपका आयोटा बन जाएगा। कैसे दोस्तों, आयोटा का मतलब क्या होता है अंडर रूट माइनस वन, इसीलिए तो ये क्या बन गया सत्ताईस और साथ में आपका आयोटा, नीचे क्या है आपका यहाँ पर टू है। तो अब हम लिखेंगे अंतः हल क्या निकल कर आया दोस्तों आपका ये निकल कर आया है x बराबर। ओके, question पूरा होने के बाद हम क्या करते हैं अपना answer चेक करते हैं। तो देखो यहाँ पे मैं है जो इसको थोड़ा सोल्व करके लिखूँ तो सही रहेगा। सत्ताईस अंडर सत्ताईस को मैं क्या लिख सकता हूँ दोस्तों, देखो यहाँ लिख के बताता हूँ। सत्ताईस का मतलब क्या है आपका नौ मल्टीप्लाई थ्री है, अंडर सत्ताईस यानी इनका अलग अलग अंडर ले सकते हैं इसके फैक्टर का। तो यहाँ पे अंडर नाइन कितना होता है थ्री, और ये अंडर थ्री यानी यह जो सत्ताईस है यहाँ लिख देता हूँ, देखो अंत हल इसमें ही लिख देता हूँ पूरा, minus three plus minus three under three iota by two. Okay, इसको ऐसा है जो थोड़ा सोल्व करके लिखना चाहिए, ठीक है। answer हो गया हमारा इसका, आसान है।
अब बात करते हैं अगले question की, किसकी, question नंबर फोर की। इसमें क्या मिला है हमें, question नंबर फोर में मिला है दोस्तों minus x square plus x minus two. Question number five में मिला है आपको x square plus three x plus five equal to zero. Question number six में मिला है आपको x square minus x plus two बराबर ज़ीरो। देखो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक सिंपल सा प्रोसेस करता हूँ, यहाँ इसका विविध कतकर निकालता हूँ। समीकरण का विविकत कर ये कैसे आता है दोस्तों आपका, बराबर b square minus four a c से आता है, ठीक है। जहाँ आपका a बराबर कितना है, यहाँ पर देखो माइनस वन है जो एक्स स्क्वायर के गुणा में आता है वो, b बराबर कितना है जो x के गुणा में आता है, c बराबर कितना है जो यहाँ पे आपका कांस्टेंट है, ठीक है। तो यहाँ आपका आ गया बी स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर फोर गुणा ए की जगह कितना माइनस वन, सी की जगह कितना माइनस टू। माइनस माइनस क्या हो जाता है गणित में आपका, जब मल्टीप्लाई में हो तो प्लस हो जाता है, माइनस गुणा माइनस आपका ऐसे समझो क्या होता है प्लस होता है। तो ये तो आपके क्या हो जाते हैं प्लस बन जाते हैं, तो ये माइनस आएगा, यानी वन का स्क्वायर वन, वन माइनस ये फोर मल्टीप्लाई टू कितना एट आ गया, यानी माइनस सेवन आ गया। ओके, ध्यान रखें जब दो संख्याओं का चिन्ह अलग अलग होता है, एक संख्या प्लस की है एक संख्या माइनस की है, तो संख्या घटेगी। आठ में से एक गया कितना सात आ गया, आगे वही चिन्ह आएगा जो कि बड़ी संख्या का, बड़ी संख्या माइनस की है तो देखो माइनस चिन्ह आया है। अब उसके बाद लिखते हैं हम आगे अपना, इसीलिए द्विघात सूत्र से आपका x बराबर क्या आएगा, minus b plus minus under root of b square minus four a c by two a.
बी का वैल्यू कितना है दोस्तों आपका वन है, तो ये देखो माइनस यहाँ पे वन रखा तो माइनस वन हो गया, plus minus B square minus four A C का वैल्यू कितना है, माइनस सेवन है, और यहाँ ए की जगह कितना है आपका देखो माइनस वन है, ये क्या आ गया minus one plus minus under seven, ये जो माइनस है ये आपका क्या बन जाता है आयोटा बन जाता है। नीचे कितना आ गया माइनस टू आ गया। तो आप लास्ट में लिखेंगे अंत हल x बराबर आपका ये, ठीक है। चलिए answer चेक करता हूँ कि NCERT ने इस answer को कैसे लिखा है। बिल्कुल सही निकला दोस्तों, NCERT ठीक इसी तरह से ही लिख के अपना answer दे रही है। अब बात करते हैं अपने किसके question नंबर फाइव की। तो यहाँ लिखेंगे मैं यहाँ समीकरण का विविकत कर बराबर क्या होता है B square minus four A C, जहाँ आपका b बराबर कितना है जो x के गुणा में आ रहा है थ्री है, a बराबर कितना है जो x square के गुणा में आ रहा है वन, c बराबर कितना है जो आपका यहाँ पर कांस्टेंट है यानी b यानी थ्री का स्क्वायर, a यानी वन, c यानी आपका फाइव। तो यहाँ पर आ गया आपका थ्री का स्क्वायर नाइन, ये माइनस कितना बीस, और ये आ गया दोस्तों माइनस ग्यारह, बीस माइनस नौ ग्यारह, बड़ी संख्या का चिन्ह माइनस, ठीक है। अब हम लिखेंगे इसीलिए द्विघात सूत्र से x बराबर क्या होता है दोस्तों आपका minus b plus minus under root of b square minus four A C by कितना टू ए, बी की जगह कितना वैल्यू दोस्तों यहाँ पे थ्री, ये minus three plus minus B square minus four A C का वैल्यू कितना निकल कर आया दोस्तों माइनस ग्यारह, ए की जगह कितना यहाँ पे आपका वन, तो ये क्या आ गया minus three plus minus under root में माइनस साइन है, इसको हम क्या लिखेंगे आयोटा लिखेंगे, नीचे टू मल्टीप्लाई वन कितना टू, तो यहाँ पे अंत है आपका समीकरण का हल x बराबर कितना निकल कर आया है, यह निकल कर आया है। ओके, इसको यहाँ पे x बराबर लिख देना है लास्ट में अपना answer. किसकी बात की है, question नंबर फाइव की। ओके, सही answer. अब बात करते हैं किसकी, question नंबर सिक्स के। सिक्स में हमें क्या दे रखा है, तो देखो सिक्स पे बिल्कुल सिंपल है, छोटा सा question है। तो यहाँ पे मैं क्या लिखता हूँ, सिक्स में अपना हल समीकरण का, यहाँ समीकरण का विवेकत कर, ये क्या होता है बराबर आपका b square minus four A C. B का वैल्यू यहाँ पर लिखेंगे, यहाँ देखो लिखेंगे जहाँ बी बराबर कितना है आपका, देखो x के गुणा में माइनस वन आ रहा है, ए बराबर एक्स स्क्वायर के गुणा में वन आ रहा है, सी बराबर कांस्टेंट। तो यहाँ पर b यानी माइनस वन और इसका स्क्वायर माइनस फोर गुणा ए का वैल्यू वन है, सी का वैल्यू कितना है टू। माइनस की कोई भी संख्या है तो ध्यान रखो आपका स्क्वायर करते हैं। स्क्वायर का मतलब क्या है, जैसे माइनस वन का स्क्वायर करना हूँ मैं, इसका मतलब है माइनस वन गुणा माइनस वन, माइनस गुणा माइनस गणित में क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। तो ध्यान रखें जब भी आप किसी माइनस की संख्या का स्क्वायर करते हैं तो वो क्या होता है, उसका स्क्वायर प्लस का आता है। तो यहाँ पे माइनस के स्क्वायर प्लस हो गया, वन का स्क्वायर दोस्तों कितना आपका वन आता है, ये माइनस कितना आ गया फोर मल्टीप्लाई टू एट यानी माइनस सेवन। तो हम लिखेंगे इसीलिए द्विघात सूत्र से, क्वाड्रेटिक फॉर्मूले से x बराबर क्या आएगा, minus b plus minus under root of b square minus four A C by two A. तो यहाँ x बराबर क्या आ गया, देखो b की जगह मुझे कितना रखना है, यहाँ पे माइनस वन रखना है। B square minus four A C की जगह कितना माइनस सेवन रखना है। ए की जगह मुझे कितना रखना है, वन रखना है। ये माइनस ये माइनस, मैंने आपको बताया अभी कि माइनस गुणा माइनस क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है। तो यहाँ पे माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया।
ये प्लस माइनस, यह आपका जो माइनस है अंडरूट में जो माइनस होता है वो आपका क्या बन जाता है दोस्तों, आयोटा बन जाता है। नीचे टू मल्टीप्लाई वन कितना आ गया, टू। तो इस प्रकार से question नंबर सिक्स का आपका ये answer निकल कर आया है। ओके, अब बात करते हैं अपने question नंबर सेवन और एट नाइन टेन की। question नंबर सेवन में हमें क्या दे रखा है, under two x square plus x plus under two बराबर ज़ीरो। question नंबर एट में आपको दे रखा है under three x square minus under two x plus three under three equal to zero. Question number nine दे रखा है हमें x square plus x plus one by under two equal to zero. और question नंबर दस तक है, देखो question नंबर दस आपका लास्ट होगा। तो यहाँ पे सर्वप्रथम हम क्या करते हैं, एक सिंपल सा प्रोसेस करते हैं, लिखते हैं यहाँ समीकरण का विविकत कर क्या होता है दोस्तों, ये आपका बराबर B square minus four A C होता है। और यहाँ पर देखो ए बराबर कितना रखें, जो एक्स स्क्वायर के गुणा में आ रहा है कितना है, अंडू टू। बी बराबर कितना रखें, जो एक्स के गुणा में आ रहा है। सी बराबर कितना रखें, जो आपका यानी होता है, रखे नहीं होता है, ये आपका कांस्टेंट। बी का यानी वन, वन का स्क्वायर, ए यानी अंडू टू, सी यानी अंडू टू, वन का स्क्वायर वन हो गया। देखो हमेशा ध्यान रखो, under two under two, under three under three, आपका जब भी अंडू की संख्या उसके खुद के अंडूट के साथ होती है तो आपका उसका अंडूट से वो बाहर आ जाती है। यानी ऐसे समझिए अंडू टू गुणा अंडू टू आपका क्या हो गया, अंडू टू का स्क्वायर। और अंडूट का वास्तव में मतलब क्या होता है, आपका पावर हाफ, और इसकी होल पावर कितनी है, टू। और आप जानते हैं कि पावर की पावर क्या होती है, गुणा, तो कितना आ गया टू की पावर वन, यानी ये आपका क्या बन गया टू, टू मल्टीप्लाई फोर आपका एट, कितना आ गया माइनस सेवन। तो आप लिखेंगे इसीलिए द्विघात सूत्र से x बराबर क्या होता है दोस्तों, minus b plus minus under root of b square minus four a c by two a आता है। तो यहाँ पर मैं b का वैल्यू रखता हूँ, कितना है वन, तो ये माइनस वन आ गया, plus minus b square minus four a c कितना है माइनस सेवन, यहाँ पे नीचे टू मल्टीप्लाई ए की जगह कितना अंडर टू, ये माइनस प्लस माइनस, ये जो माइनस होता है अंडर में ये आपका क्या बन जाता है दोस्तों, आयोटा बन जाता है। नीचे क्या आया हुआ है आपका टू अंडर टू आया हुआ है, इसको ऊपर नीचे मैं क्या करता हूँ दोस्तों, अंडर टू से गुणा कर देता हूँ। ओके, ये बात ध्यान रखें आप, जब नीचे अंडर होता है तो उसका हम क्या करते हैं, परिमेयकरण करके उसको हटाते हैं। पहले हम अपना NCERT का answer देखते हैं कि ये क्या कर रही है। ओके, इसने यदि हटाया है तो हम हटाएंगे, नहीं तो क्यों हटाएं। आ, दोस्तों यहाँ पे इसने जो है इसका आगे परिमेयकरण नहीं किया है, इसने इसको यहाँ तक ही छोड़ दिया है, यानी आपको दोस्तों यहाँ पर answer आपको ऐसा ही लिखना है, ठीक है। ओके, बाकी जनरली हम क्या करते हैं, नीचे जो आपका अंडर आता है उसका परिमेयकरण करके उसको रिमूव कर देते हैं, लेकिन यहाँ ये डायरेक्ट answer दे रहा है, तो ये आपका हल है, minus one plus minus under root seven iota by two under root two. तो यहाँ लिख देंगे अंतः हल x बराबर आपका ये, ठीक है। अब बात करते हैं किसकी, question नंबर एट की, ठीक है। यहाँ पे सेम प्रोसेस करना है question नंबर एट में, देखो कि यहाँ समीकरण का विकल्प कर b square minus four a c, जहाँ ए बराबर कितना आएगा, देखो एक्स स्क्वायर के गुणा में कितना अंडर थ्री, एक्स के गुणा में कितना है माइनस अंडर टू, कांस्टेंट कितना है थ्री अंडर थ्री है। तो यहाँ पर आपका b की जगह कितना रखना है, देखो कितना है minus under two, minus under two का स्क्वायर फोर गुणा ए की जगह कितना अंडर थ्री, सी की जगह कितना three under three. Okay, minus का स्क्वायर मैंने अभी आपको स्पष्ट किया था कि क्या हो जाता है प्लस, अंडर का स्क्वायर, अंडर और स्क्वायर कट जाता है, आपके पास क्या आता है संख्या आता है। कैसे करता है वो मैंने आपको अभी पूरा डिटेल में बताया, ठीक है। अंडर थ्री गुणा अंडर थ्री, स्टार्टिंग मैंने बताया जब अंडर की संख्या आपस में गुणा होती है तो उसका मतलब क्या है, उस अंडर का स्क्वायर, अंडर का स्क्वायर से आपका अंडर कट जाता है, यानी अंडर थ्री गुणा अंडर थ्री कितना आएगा थ्री, और ये multiply three, nine multiply four thirty six.
ठीक है, और आपका यहाँ पे कितना आ गया, ये माइनस का थर्टी फोर आ गया। अब द्विघात सूत्र से यहाँ पे b की जगह कितना रखना है मुझे, माइनस अंडू टू रखना है। B square minus four A C की जगह कितना रखना है, माइनस चौंतीस रखना है। यहाँ टू गुणा नीचे ए, ए की जगह कितना है आपका अंडू थ्री है। ओके, ये माइनस और ये माइनस क्या हो गया दोस्तों आपका, प्लस हो गया, प्लस माइनस। जब अंडरूट में आपका माइनस है, अंडरूट में जब आपका माइनस है तो वो क्या बन जाता है दोस्तों आपका, आयोटा बन जाता है। ओके, यहाँ पे ये कितना आ गया, टू अंडरूट थ्री आ गया। अब हम इसका चेक करते हैं अपना answer की answer क्या निकल कर आ रहा है question नंबर एट का। Under two plus minus under thirty four iota by two under three, बिल्कुल सही निकला answer दोस्तों हमारा। अब बात करते हैं किसकी, अपना question नंबर नाइन की। तो question नंबर नाइन क्या है, x square plus x plus one by under two है। तो यहाँ पर आपका क्या बन जाता है, यहाँ समीकरण का विविध कर b square minus four A C, जहाँ ए बराबर कितना है, देखो एक्स स्क्वायर के गुणा में कितना वन आ रहा है, बी बराबर कितना है वन है, सी बराबर कितना है वन बाई अंडू टू है। ओके, अब की बार देखो थोड़ा कैलकुलेशन आपका डिफरेंट तरीके से होगा। बी की जगह कितना वन, वन का स्क्वायर, फोर मल्टीप्लाई ए की जगह वन और सी की जगह कितना वन बाई अंडू टू। ठीक है, आप देखो यहाँ पे आपका जानते हैं दोस्तों कि फोर को क्या लिख सकता हूँ मैं, टू मल्टीप्लाई टू, और नीचे क्या है आपका, यहाँ पर देखो इसको ये अंडू टू। अब ध्यान से समझना दोस्तों, यहाँ जो मैं बात बोल रहा हूँ, आपका जो अंडू है किसी संख्या का और वो उस संख्या को कितना बार काटता है, उसके अंडू बार काटता है, यानी अंडू टू से ये टू कितना टाइम कैंसिल होता है, अंडू टू टाइम, यानी कितना आ गया टू अंडू टू आ गया यहाँ पे। ओके, यानी इसकी जगह कितना आएगा दोस्तों आपका, इस तरह से टू अंडू टू आ गया। इससे मैं क्या करता हूँ, माइनस साइन बाहर ले लेता हूँ, तो क्या बन गया two under two minus one बन गया।
ठीक है, ओके, आसान है। अब देखो हमें क्या करना है, इन सब का वैल्यू इस अपने द्विघात सूत्र में पुट करना है। B बराबर कितना है, वन है, ये माइनस और b बराबर वन रख दिया तो क्या बन गया, minus one, plus minus b square minus four A C का वैल्यू क्या आया, ये आपका निकल कर आया है minus two under two minus one, नीचे टू गुणा ए, ए की जगह कितना है देखो वन है। यहाँ जब अंडरूट में आपका माइनस साइन होता है वो क्या बन जाता है दोस्तों, आपका आयोटा बन जाता है। तो यहाँ अंडरूट में क्या बचेगा, two under two minus one बचेगा और माइनस साइन आपका आयोटा बन गया। नीचे मेरे पास क्या है, यहाँ पे टू है। तो इस प्रकार से क्वेश्चन नंबर नाइन का ये आपका सोल्यूशन हुआ है। ओके, answer चेक करते हैं।